अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पिज़्ज़ा कटलेट की रेसिपी। नाम तो इसका कटलेट है, इसको हम पिज़्ज़ा पैटीज़ भी कह सकते हैं, लेकिन टेस्ट इसका बिल्कुल सेम पिज़्ज़ा की तरह होगा और बच्चे और बड़े शौक़ से खाते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मैंने लिए हैं तीन अदद आलू जिनको मैंने बॉईल कर लिया था। इसको हम अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी टू टेबल स्पून मैदा, नमक हस्ब ज़रूरत, वन टीस्पून इसके अंदर मैं ऐड करूँगी काली मिर्च और हाथों की मदद से हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और एक डो सी बना लेंगे। लेंगे फ्राई पैन लेंगे, उसके अंदर मैं ऐड करूँगी थ्री टेबल स्पून ऑयल। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी श्रेड किया हुआ chicken 250 ग्राम के करीब। HALF CUP मैं इसके अंदर ऐड करूँगी ऑनियन प्याज, HALF CUP मैं इसके अंदर ऐड करूँगी शिमला मिर्च और अच्छी तरह से इसको हम फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करेंगे, जस्ट लाइट से इसको फ्राई करेंगे। ये बहुत ही बेनिफिट देते हैं क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी होते हैं और मज़े के होते हैं। इसके अंदर ऐड करूँगी नमक हस्ब ज़रूरत, काली मिर्चें हाफ़ टी स्पून, एक टमाटर, क्योंकि ये पिज़्ज़ा कटलेट है कटलेट है और इनका टेस्ट सेम पिज़्ज़े की तरह आता है, तो इसके अंदर तमाम वेजिटेबल्स हम यूज़ करेंगे। आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी कर सकते हैं। PIZZA SAUCE ऐड करूँगी फाइव टेबल स्पून के करीब। अच्छी तरह से इसको हम मिक्स कर लेंगे तमाम वेजिटेबल्स के साथ और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तमाम मिक्सचर को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी मशरूम्स। मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ ऑलिव्स, ग्रीन और ब्लैक ऑलिव यूज़ कर रही हूँ, चेडर और मोज़रेला चीज़ यूज़ कर रही हूँ। स्पून से अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे और ओरिगेनो यूज़ करूँगी वन टेबल स्पून और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। एक अदद अंडा लेंगे, उसके अंदर थोड़ा सा हम नमक डालेंगे, एक चुटकी काली मिर्च डालेंगे और वन टेबल स्पून मैं इसके अंदर ऐड करूँगी सोया सॉस। अच्छी तरह से इसको हम बीट कर लेंगे। बहुत मज़े के ये पिज़्ज़ा कटलेट बनते हैं, आप बच्चों को लंच में भी बना के दे सकते हैं। अब हाथों को हम हल्का सा ऑयल लगाएंगे। अगर आपका मिक्सर थोड़ा स्टिकी है तो आप ऑयल यूज़ कर लें। अब इसके अंदर हम फीलिंग रखेंगे जो कि हमने फीलिंग रेडी करके रखी है। फीलिंग ऐड करेंगे। आपने आलूओं का पीस इतना लेना है कि आपके जो कटलेट हैं वो ना बहुत ज़्यादा छोटा हो ना बहुत ज़्यादा बड़ा हो। आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं और इसको एक हम टिक्की की कटलेट की शेप दे सकते हैं, पैटी की शेप दे देंगे। अब इसको हम मैदे में सबसे पहले इसकी कोटिंग करेंगे। अच्छी तरह से मैदे में पैटी की कोटिंग कर लेंगे। अच्छी तरह से इसकी कोटिंग करने के बाद इसको अंडे के अंदर हम डिप करेंगे।
और डिप करने के बाद हम खा खाली हाथों से वो हाथ यूज़ करेंगे जो कि हमारा गीला ना हो। कुछ हाथों से हम ब्रेड क्रम्स की इसके ऊपर कोटिंग कर लेंगे और इस तरह से हम तमाम जो है वो पैटीज़ पिज़्ज़ा कटलेट अपने रेडी करके रख लेंगे। आप इनको चाहें तो फ्रीज़ भी करके रख सकते हैं, बच्चों को लंच बॉक्स में भी बना के दे सकती हैं और टी टाइम भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से एक और मैं आपके सामने बना रही हूँ। आलू का पेस्ट लेंगे, उसके अंदर हमने जो पैटी का सामान रेडी किया है वो डालेंगे और इसको हम कटलेट की शेप दे देंगे। सेम उसी तरह से हम सबसे पहले मैदे की कोटिंग करेंगे, फिर इसको हम अंडे में डिप करेंगे और अंडे में डिप करने के बाद ब्रेड क्रम्स की हम कोटिंग कर लेंगे अच्छी तरह से। और इस तरह से तमाम जो पैटीज़ हैं, पिज़्ज़ा कटलेट है, हम बना के रख लेंगे। चाहे तो आप इसको फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं और फ्रिज में भी रख सकते हैं, सेव करके रख सकते हैं। बच्चों को लंच टाइम में बना के दे सकते हैं, टी टाइम के ये बहुत ही मज़े के स्नैक्स हैं, रमज़ान में आप इसको इजीली बना सकते हैं। मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इसको फ्राई करेंगे। जैसे ही लाइट ब्राउन सा कलर आ जाएगा इसके हम साइड को चेंज कर लेंगे। फ्लेम को हम लो टू मीडियम ही रखेंगे। बहुत ही मज़े के ये स्नैक्स हैं। पिज़्ज़ा कटलेट हमारे रेडी हैं। आई होप आपको मेरी जो आज की रेसिपी है अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।